हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं आशीष कुमार आपके अपने प्यारे से YouTube channel Sunrise Rail Update में आप सभी लोग का हार्दिक स्वागत करता हूं। साथियों, आज आप लोगों के बीच में फिर से मैं जीडीसी का नोटिफिकेशन लेके आया हूं, जो रेलवे बोर्ड के द्वारा पिछले महीने में बताया गया था कि सभी जोन <clears throat> अपना अपना जीडीसी वैकेंसी निकालेंगे और नोटिफिकेशन निकालेंगे। तो लगभग सभी बोर्ड ने जारी कर दिए और ये बचा हुआ था एक बोर्ड जो East Central Railway ECR जो हाजीपुर का है, वो बचा हुआ था। आज 16/8/2023 को इसने भी नोटिफिकेशन जारी कर दिया। तो देखते हैं कि इस नोटिफिकेशन में क्या-क्या नया है और क्या-क्या अजूबा हुआ है, इसी के ऊपर मैं विस्तार से चर्चा करूंगा। तो साथियों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं आप लोगों के बीच में हमेशा अपडेट भरी वीडियो लाते रहता हूं। उसी बीच में आज के ही डेट में जो निकला है notification East Central Railway के लिए, जिसका इंतज़ार बहुत पहले से, बहुत दिनों से काफ़ी उत्सुक होके बहुत सारे ECR के एम्प्लॉय थे वो कर रहे थे, वो घड़ी आ गई। तो चलिए मैं आपको इस डिटेल के ऊपर मैं चर्चा करता हूँ। साथियों, जैसा कि दिख रहा है कि आपका जो ECR है East Central Railway recruitment cell, वो आपका <clears throat> यहाँ पे नोटिफिकेशन को लेके आया है। जो नोटिफिकेशन नंबर आपका है R R C E C R H R D oblique R E C T oblique G D C दो हज़ार तेईस। ये देखिए साथियों, पब्लिश हुआ है डेट सोलह आठ दो हज़ार तेईस को ये नोटिफिकेशन जारी हुआ है, जो कि आपका दिखा रहा है कि date of publication of notification सोलह आठ दो हज़ार तेईस। और उसके नीचे में opening date of online registration and filling of application, ये सत्रह आठ दो हज़ार तेईस से ये फॉर्म को, एप्लीकेशन को भरा जाएगा, ऑनलाइन किया जाएगा। और इसका लास्ट डेट और टाइम है जो आपका सोलह नौ दो हज़ार तेईस को तेईस उनसठ तक आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो कुल मिला के आपके पास अभी एक मंथ का टाइम है। इसका जो पार्टिकुलर होता है वो मैं बता देता हूँ क्या है। करा online application for general departmental competitive examination GDC, जो जीडीसी का फुल फॉर्म हुआ वो डिटेल है। अब देखिए इसमें कहा गया साथियों, railway recruitment cell ECR Patna invited online application for regular the eligible employee excepted RPF RPSF East Central Railway and RW Bela for filling up to the following post of the LP technician, junior engineer and goods guard manager, train manager assistant GDC quota पर वैकेंसी बिलो। कहा गया है कि ये जो आरपीएफ और आरपीएसएफ को छोड़ के जितने सारे हैं वो ईस्ट सेंट्रल जोन के अंतर्गत जितने सारे स्टाफ आते हैं वो इस वैकेंसी को भर सकते हैं। इसमें पोस्ट निकला है आपका assistant loco pilot and technician, junior engineer और गुड्स गार्ड। तो देखिए साथियों, अब मैं आपको नीचे ले चलता हूँ, पोस्ट के ऊपर मैं आपको चर्चा करूँगा कि किस तरह के पोस्ट है और किसमें कितना वैकेंसीज है। तो साथियों, जैसा कि आपको देख रहा है, दिखा रहा है कि वन का डिटेल्स ऑफ वैकेंसीज, इसमें देखिए आपका एलपी टेक्नीशियन पोस्ट का दिया हुआ है। इसमें आपका देखिए कहा गया नेम ऑफ पोस्ट में कि असिस्टेंट लोको पायलट। तो इसमें देखिए आपका ये जो लेवल टू का जॉब है, इसमें वैकेंसी है, कम्युनिटी वाइज है, सबका अलग अलग दिया हुआ है। तो देखिए यू आर का सिक्सटी टू बासठ है, एस सी का अठारह है, एस टी का नौ है, ओ बी सी का थर्टी वन इकतीस है। टोटल वैकेंसी जो है इसमें असिस्टेंट लोको पायलट का वो एक सौ बीस है। और इसमें आपका मेडिकल स्टैंडर्ड होना चाहिए, वो ए वन होना चाहिए। अब उसके नीचे बढ़ते हैं, दो नंबर में टेक्नीशियन थ्री सिग्नल, ये भी लेवल टू का जॉब है। तो इसमें देख सकते हैं कि पोस्ट है जो आपका यू आर का चार है, एस टी एस सी का एक है, एस टी का नील है, ओ बी सी का दो है, टोटल सात सीट है। तो उसी तरह से आप देख सकते हैं कि जितने सारे सीट है वो आपको नीचे में दर्शाया गया। जैसे देखिए एक है आठवां नंबर में technician three fitter C N W. देखिए इसमें सी एन डब्ल्यू में आपका है कि यू आर का पंद्रह है, एस सी का चार है, एस टी का दो है, ओ बी सी का आठ है, टोटल आपका उनतीस सीट है। और इसमें मेडिकल स्टैंडर्ड होना चाहिए वो बी वन होना चाहिए। अब देखिए आपका इस तरह से जितने भी टेक्नीशियन हैं वो सभी का सीट दर्शाया गया है। अब देखिए चौदह नंबर में है टेक्नीशियन थ्री टीएमसी। इसमें देखिए साथियों और सभी के अपेक्षा पोस्ट की संख्या थोड़ा ज़्यादा है। देखिए यू आर के लिए थर्टी फाइव है और एससी के लिए नौ है, एसटी के लिए पाँच है, ओबीसी के लिए सत्रह, टोटल सिक्सटी सिक्स है। इसमें मेडिकल कैटेगरी आपको जो है ए थ्री होना चाहिए और पीडब्ल्यू के लिए चार सीट है। तो इस तरह से ये जो एलपी टेक्नीशियन की जो सीटें थी वो इस तरह के सारे सीट दिए गए हैं वैकेंसीज। अब इसके नीचे चलते हैं।
अब देखिए आपको यहाँ पे मैं जूनियर इंजीनियर के पोस्ट के ऊपर लेके आया हूँ। तो देखिए junior engineer electrical general service है, वो आपका लेवल सिक्स का जॉब है। उसमें यूआर के लिए एक सीट है, एससी के लिए नील है, एसटी के लिए नील है, ओबीसी के लिए टोटल वैकेंसी है जो एक है। और उस तरह से जूनियर इंजीनियर सीएनडब्ल्यू के लिए पाँच है, एक है, दो है, दो है और टोटल सीट दस है। इस तरह से आप देख सकते हैं कि जो इसमें है जूनियर इंजीनियर टीएमसी, इसमें सीट है जो अच्छा खासा है, पैंतालीस यूआर का है, सात एसटी का है और ओबीसी का पच्चीस है। टोटल सीट इसमें नाइन्टी वन है और पीडब्ल्यूडी का है जो तीन सीट है। इसमें मेडिकल कैटेगरी ए थ्री होना चाहिए। के बाद जो सीट है वो गुड्स गार्ड ट्रेन मैनेजर, जिसको नाम बदल के ट्रेन मैनेजर कर दिया गया है। तो साथियों इसमें आप देख सकते हैं कि जो गुड्स गार्ड ट्रेन मैनेजर है वो लेवल फाइव का जॉब है, जिसमें कम्युनिटी वाइज सीट का बंटवारा किया गया है। उसमें यूआर के लिए दो वैकेंसी है, एससी के लिए नील है, एसटी के लिए दो सीट है, ओबीसी के लिए एक सीट है, टोटल पाँच सीट है पीडब्ल्यूडी की। और इसका मेडिकल स्टैंडर्ड है वो ए टू है। तो साथियों इस प्रकार से जो ईसीआर में था उसका वैकेंसी के डिटेल दिया गया है। अब साथियों उसके नीचे का डिटेल है उसको मैं बारी बारी से आपको बताता हूँ। तो साथियों देख सकते हैं कि इस तरह से जो इसमें कुछ डिटेल है वो मैं आपको बताता हूँ। ये डिटेल है जो जो रेलवे बोर्ड का जो नोटिफिकेशन है वो सभी के बारे में दिया गया है। तो उसमें देखिए कहा गया है कि जो candidate should be regular employee central railway P W I Bela candidate who regarding transferred to the other railway will not consider for employment. कहा गया साथियों जो East Central Railway में रेगुलर कैंडिडेट हैं वही इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं और वो ट्रांसफ़र होके जो अदर रेलवे से आए हैं वो इसको नहीं कंसीडर कर सकते हैं। और साथ ही इसमें कहा गया before filling up the online application candidate are advise to thoroughly read and the instruction of information notification avail R R C E C R official website. साथ ही इसमें कहा गया है कि आपको फॉर्म फिलअप करने के लिए आरआरसी का जो वैकेंसी का जो वेबसाइट है वो उसमें W W dot R R C E C R government int पे ही जाके आप फॉर्म को ऑनलाइन कर सकते हैं। इसमें कहा गया कि जो ऑफिशियली वेबसाइट है उसी पे जाके आप फॉर्म को फिलअप करें। और साथियों जो है ये सारा इंट्रक्शन है जो मैं पिछले वीडियो में बताया था, लगभग सभी एक ही जैसा है, मिलता जुलता है, तो इसलिए इस पर ध्यान नहीं देना है <clears throat> उतना। आपको जो है वो पहले के वीडियो में अगर बात नहीं किए तो उसमें जाकर आप देख सकते हैं, वही चीज़ आपको दिया गया है। चलिए मैं आज यहाँ पे तो इसमें थोड़ा सा एज रिलेक्शन, एज के बारे में मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि एज का क्या क्या है। तो साथ देखें ये एज लिमिट का है जो इसमें कहा गया है कि जो the upper age limit will be बयालीस साल जो है यूआर का है कैंडिडेट का, और पैंतालीस साल ओबीसी का, और सैंतालीस एससी एसटी का है। साथियों कहा गया है कि इसमें जो डेट होना चाहिए वो एक एक दो हज़ार चौबीस से वैलिड होना चाहिए, तक वैलिड है। अब इसमें एज ग्रुप में देख लीजिए कि जो लो डिवीज़न ऑफ बर्थ है, डेट ऑफ बर्थ है एक एक दो हज़ार छः, इसमें यूआर के लिए अठारह से बयालीस साल है और ओबीसी का अठारह से पैंतालीस साल है और एससी एसटी का अठारह से सैंतालीस साल है। और तो साथियों और जो सारा कुछ है एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में वो सारा डिटेल दिया गया है और आप इसमें जाके आप देख सकते हैं। तो साथियों इस प्रकार से इसमें आप देख सकते हैं कि जो एग्ज़ाम का पैटर्न वगैरह है, जो कि मैं और सभी बोर्ड के लिए बताया था तो उसमें मैं बता चुका हूँ, तो इसमें कोई बताने की उतना कोई ज़रूरत नहीं है। आप इसमें जाके नोटिफिकेशन को पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, क्योंकि जो जब भी आप ECR के वेबसाइट को ओपन करेंगे तो आपको ये डिटेल का पीडीएफ आपको मिल जाएगा। तो साथियों यही था एक GDCE का जो वैकेंसी का इंतज़ार कर रहे थे East Central Railway हाजीपुर वाले में जितने सारे डिवीज़न थे वो इंतज़ार कर रहे थे इस नोटिफिकेशन को। तो साथियों नोटिफिकेशन आ गया है, तो जो भी कैंडिडेट या एम्प्लॉय जो हैं ECR में हैं उनको ये फॉर्म फिलअप करने का सुनहरा मौका है, आप कर सकते हैं और अच्छे पोस्ट पे जाने का मौका मिल सकता है। तो साथियों मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि साथियों मैं हमेशा आपके लिए अपडेट भरी वीडियो लेके आते रहता हूं जो आपके लिए बहुत ही लाभकारी वीडियो होता है। तो साथियों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक धन्यवाद।